अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, जैसे कि हमारी अब online classes होने जा रही हैं। अब online classes को आप लोगों ने किस तरह से ज्वाइन करना है, कैसे अपने कॉलेज टीचर्स के साथ आप लोगों ने क्लासेस को अटेंड करना है, तो उसके लिए सबसे पहले आप लोगों को कॉलेज की तरफ से एक ईमेल आईडी जो concordia के domain के साथ होगा। अब जैसे कि हमारे पास के एस आर थर्टी थर्टी है, वो at the rate concordia dot E D U dot P K होगा। अब लाइक इस तरह से आप लोगों को एक ईमेल आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा। अब ईमेल और पासवर्ड मिलने के बाद आप लोगों ने सबसे पहले क्या करना है, अगर आप mobile के ऊपर यूज़ कर रहे हैं तो mobile के लिए आप लोगों ने classroom और meet की ये दोनों एप्लीकेशन आप लोगों ने डाउनलोड कर लेनी है प्ले स्टोर से। अब डाउनलोड करने के बाद आप लोगों ने सबसे पहले क्या करना है, classroom को ओपन कर लेना है। अब classroom को जैसे ही आप लोग ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आप लोगों ने यहाँ से इसको गेट स्टार्टेड कर देना है। अब गेट स्टार्टेड करने के बाद आप लोगों ने यहाँ से इसको ऐड अकाउंट करना है और उसके बाद ओके कर देना है। तो आप लोगों के पास यहाँ से वो आप लोगों से वो अपने mobile का पासवर्ड मांगेगा और पासवर्ड एंटर करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पे इसका ईमेल आईडी लिखना है जो आप लोगों को कॉलेज की तरफ से असाइन किया जाएगा। अब यहाँ के यहाँ पे आप लोगों ने ईमेल आईडी को असाइन कर देना, लिख देना, टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद आप लोगों ने जस्ट सिंपल क्या करना है, नेक्स्ट पे प्रेस कर देना है। अब जैसे ही आप लोग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा, तो आप लोगों ने जो पासवर्ड कॉलेज की तरफ से मिलेगा आप लोगों ने पासवर्ड को भी यहाँ पे टाइप कर देना है और उसके बाद इसको नेक्स्ट कर देना है। अब जैसे आप लोग नेक्स्ट करेंगे तो आप लोगों के पास अब क्लास जैसे आप लोग नेक्स्ट करेंगे तो आप लोगों के पास ये स्क्रीन शो होगी। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, वो आप लोगों को welcome कह रहा है तो आप लोगों ने जस्ट I agree करके इसको नेक्स्ट कर देना है। अब जैसे ही आप लोग नेक्स्ट करेंगे तो आप लोगों के पास इस तरह से गूगल सर्विसेज, google classroom जो है वो एक्टिवेट हो जाएगी। और जब आप लोगों के पास ये क्लास ऐड होगी तो आप लोगों का यहाँ पे जैसे लिखा आ रहा है B S zoology fourth semester और B S I T fourth semester, तो यहाँ पे आप लोगों की अपनी जो क्लास होगी वो यहाँ पे आप लोगों को शो हो रही होगी। और उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, सिंपल यहाँ पे अपनी जो क्लासेस हैं, क्लासेस लाइक ये B S I T fourth semester है तो आप लोगों ने इसको ओपन करना है। तो यहाँ पे नीचे जो आप लोगों के अपने सब्जेक्ट्स होंगे वो सारे यहाँ पे आप लोगों को सब्जेक्ट्स शो होने शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे आप लोगों का क्लास वर्क है, ये स्ट्रीम है और यहाँ पे जो इस जो जो इसके अंदर स्टूडेंट्स हैं वो सारे आप लोगों को यहाँ पे शो हो रहे होंगे।
सेम ये सारा प्रोसेस करने के बाद आप लोगों के पास स्टूडेंट कुछ बच्चों का वो जैसे ही google classroom के अंदर ईमेल आईडी असाइन करने के बाद गेट स्टार्टेड करते हैं तो उनका वो वेरी क्लास ये हम ईमेल आईडी असाइन जो कर रहे हैं, जो हम ईमेल यूज़ कर रहे हैं, ये है concordia की एक domain का, जो कि classroom के साथ कंपेटिबल का इशू आ जाता है। तो जिसके लिए आप लोगों ने अगर कुछ बच्चों का इशू आएगा जिसमें क्या होगा कि ये ईमेल आईडी उसको एक्सेस नहीं करेगा, classroom को यूज़ नहीं करेगा, वेरीफाई नहीं करेगा। तो उसके लिए आप लोगों ने क्या करना है, सिंपल अपने प्ले स्टोर में जाके यहाँ से एक आप एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है Google app policy. Google app policy device policy है, इसको आप लोगों ने सिंपल इंस्टॉल करना है। अच्छा, क्लास इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों ने सिंपल इसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद ये सबसे नीचे कॉर्नर में आप लोगों के पास आ रहा है नेक्स्ट। अब जब आप लोग इसको ओपन करेंगे तो आप लोगों के साथ mobile के साथ आप लोगों ने सिंपल क्या करना है, जो ईमेल आईडी आप लोगों ने लिखा हुआ है इसको सिंपल यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर देना, ऊपर ईमेल आईडी लिख देना है के एस आर थर्टी फोर्टी थ्री जैसे ये आ रहा है at the rate concordia dot E D U dot P K. अगर ये आप लोगों को नहीं शो हो रहा तो आप लोगों ने ये जो थ्री लाइन्स टॉप पे शो हो रही हैं इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी लिख देनी है, या फिर आप लोगों ने ऐड अकाउंट कर देना है। जब आप लोग ऐड अकाउंट करके अपनी ईमेल आईडी लिखेंगे और लिखने के बाद यहाँ सबसे नीचे आप लोगों के पास नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है तो आप लोगों ने सिंपल इसको नेक्स्ट कर देना है और उसके बाद इसको अलाउ कर देना है। अब वो आप लोगों की आईडी को रजिस्टरिंग कर रहे हैं। अब रजिस्टरिंग करने के बाद वो आप लोगों के पास इस तरह से एक स्क्रीन आएगी और आप लोगों ने जस्ट इसको सिंपल एक्टिवेट करना है। और एक्टिवेट करने के बाद आप लोगों के पास यहाँ पे सबसे नीचे दो ऑप्शन आ रही होंगी। आप लोगों से पूछ रहा है कन्फर्म इन्फोर्समेंट, आप लोगों ने इन्फोर्स करके इसको नेक्स्ट कर देना है। अब ये इसको एक्टिवेटिंग कर रहे हैं। ले क्लास बस इतना काम था, आप लोगों ने जस्ट इतना काम करना है और इसके बाद इस आप लोगों ने इस ऐप को क्लोज़ कर देना है और सिंपल वापस google classroom के अंदर आके और दोबारा से इसको google classroom के अंदर जो स्टेप्स किए गए थे गेट स्टार्टेड करके आप लोगों ने उसको यूज़ करना है, तो आप लोगों की आईडी असाइन हो जाएगी। और उसके बाद फिर आप लोगों ने क्या करना है, सिंपल meet की एप्लीकेशन को ऑन करना है। ऑन करने के बाद जो आप लोगों की आईडी थी उसको ऐड करके आप लोगों ने उस अपनी जो concordia की ईमेल की आईडी है, जो आप लोगों ने classroom के अंदर आईडी यूज़ कर रहे हो, सेम वही आईडी आप लोगों ने गूगल meet के अंदर यूज़ करनी है। और उसको यूज़ करने के बाद आप लोगों ने इसको कंटिन्यू करना है और अलाउ कर देना है, अलाउ कर देना है।
और इस तरह से आप लोगों की meet भी ओपन ऑन ऑन हो जाएगी और आप लोगों की classroom भी ऑन हो जाएगा। और इसके बाद आप लोगों ने सिंपल क्या करना है, अब इस meet को भी आप लोगों ने एक्टिवेट करने के बाद आप लोगों ने इसको क्लोज़ कर देना सिंपल। अब क्लास जब भी कोई भी क्लास होगी, कोई भी किसी भी टीचर की जब क्लास होगी तो वो आप लोगों को classroom के अंदर उसी क्लास के एक लिंक क्रिएट करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे उस क्लास के रेलेवेंट एक लिंक शेयर करेगा। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, जैसे कि क्लास यहाँ पे लिखा हुआ है क्लास लिंक, इस तरह से आप लोगों के पास एक लिंक जो टीचर होगा वो शेयर करेगा। आप लोगों ने सिंपल लिंक के ऊपर ये जो लिखा आ रहा है इस लिंक के ऊपर आप लोगों ने सिंपल क्लिक करना है और क्लिक करेंगे तो आप लोगों को वो डायरेक्ट ही क्लास ज्वाइन करवा देगा। और अगर आप लोगों के पास ये लिंक के साथ क्रिएट नहीं हो रहा, लिंक क्रिएट करने के बाद आप लोगों से वो पिन या पासवर्ड वगैरह मांग रहा है, तो फिर आप लोगों ने सिंपल ये जो नीचे पिन लिखा हुआ है इस पिन को ऐड करना है और उसके बाद क्लास को ज्वाइन कर लेना है। सिंपल कुछ स्टेप्स थे जिसको आप लोगों ने फॉलो करके अपनी क्लासेस को ज्वाइन करना है, online क्लासेस को। इन इसके अलावा अगर क्लास किसी का ज्वाइन नहीं हो रहा है, कोई मसला वगैरह आ रहा है, तो वो आप किसी भी टीचर से आप पूछ सकते हैं।